Hello, welcome back to my channel Desi Chef and Vlogs. दोस्तों, मैं आशा करती हूँ कि आप सब स्वस्थ होंगे और बहुत खुश होंगे। तो दोस्तों, गर्मियों ने दस्तक दे दी है और इन गर्मियों में हमें कुछ खाने से ज़्यादा कुछ पीने का ही मन करता है। तो इसी को ध्यान में रखते हुए मैं आज की रेसिपी लेके आई हूँ। तो आज की रेसिपी होने वाली है सत्तू एनर्जी drink की। तो सत्तू का तो शायद ही कोई होगा जिसने नाम नहीं सुना होगा। तो सत्तू की एनर्जी drink बनाने के लिए
बहुत ही कम चीज़ों की आवश्यकता पड़ती है। तो ये देखिए, इसे इसके लिए हमें चाहिए बारीक कटी हुई प्याज, बारीक कटी हुई हरी मिर्च और भुने हुए जीरे का पाउडर। और इसमें आप चाहें तो नींबू का रस भी मिला सकते हैं। तो अगर आप इसमें नींबू का रस मिलाएँगे तो ये और भी ज़्यादा गर्मियों में फ़ायदेमंद होगी और इससे प्रोटीन के साथ साथ हमें विटामिन सी भी मिलेगा।
तो BIHAR ki famous सत्तू वाली एनर्जी drink बनाने के लिए हमें चाहिए एक गिलास सत्तू drink बनाने के लिए लगभग तीन बड़े चम्मच सत्तू और दो चम्मच बारीक कटी हुई प्याज और इसमें हम डालेंगे अपने स्वाद अनुसार हरी मिर्च और फिर भुने हुए जीरे का पाउडर डालेंगे। ये मैंने लिया है आधी चम्मच से भी कम। और इसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। तो नमक की जगह मैंने इसमें काला नमक डाला है।
अब इसमें हम ठंडा पानी डाल के इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। आप चाहे तो सफ़ेद नमक भी डाल सकते हैं, लेकिन काले नमक से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो ये देखिए, ये मैंने मटके का पानी लिया है। आप चाहें तो आइस क्यूब या फ्रिज का पानी भी डाल सकते हैं। तो देखिए, इसे हमें अच्छी तरह से घोल लेना है और उसके बाद हम इसे ठंडा ठंडा ही सर्व करेंगे। तो ये हमारे BIHAR की बहुत ही famous एनर्जी drink है और ये वहाँ बहुत ही आसानी से रोड साइड जैसे स्ट्रीट फूड मिलता है, ये आसानी से मिल जाता है। तो ये देखिए, ये बनाना भी बहुत ही आसान है और आपको अगर छोटी मोटी भूख लगी हो तो आप इसे झटपट से बना के पी सकते हैं और इसमें बहुत ही प्रचुर मात्रा में प्रोटीन
और फाइबर्स होते हैं। तो इसमें अगर आप नींबू का रस डालेंगे तो आपको इसके साथ साथ विटामिन सी के भी फ़ायदे मिलेंगे। तो इस गर्मियों में ज़रूर से ट्राई करिएगा ये सत्तू का एनर्जी drink. तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आप मेरे इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को दबा दें। मिलती हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।